20U creation channel में आप सभी का स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को टच कीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले।
आइए आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे N I S D L first year 2018 विषय 501 इकाई नौ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। पहला प्रश्न है आपका, अनुसूचित जाति के बच्चों की शिक्षा की योजना हेतु दो सुझाव दीजिए। अल्पसंख्यक बच्चों के शिक्षा से अपवर्जन से अपवर्जन के क्या कारण हो सकते हैं? और तीसरा सवाल है, समावेशी शिक्षा तथा विकेंद्रीकरण का क्या संबंध है? और चौथा सवाल है, आश्रम विद्यालयों के लिए गुणवत्ता संशोधन कार्यक्रम क्या है? और आपका पांचवा सवाल है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को समाज की मुख्य धारा से जोड़ने हेतु सुझाव दे, जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आइए हम देखते हैं आसान भाषा में जो है अनुसूचित जाति के बच्चों की शिक्षा के शिक्षा की योजना हेतु दो सुझाव दीजिए। अनुसूचित जाति के बच्चों के लिए आप क्या सुझाव देंगे? यहाँ पर दो सुझाव यहाँ पर दिया गया है। तो उत्तर है, विद्यालय में अध्यापकगण अन्य विद्यालय कार्मिकों तथा विद्यार्थियों के लिए व्यवहार मानदंड स्थापित किया जाए, पहला सुझाव। फिर आपका दूसरा सुझाव है, विद्यालय में होने वाले पक्षपातपूर्ण आचरणों के लिए रिपोर्ट करने वाली करने संबंधी एक व्यवस्था बनाई जाए। विद्यालय में लगाई गई शिकायत पेटियों पेटिकाओं को प्रतिदिन देखा जाए और यदि इस प्रकार का अनुचित उदाहरण सामने आता है तो इस पर उचित कार्रवाई की जाए। तो जो पक्षपात पक्षपात जो भेदभाव होता है वो उसमें जो है कार्रवाई किया जाए और विद्यालय में ऐसा वातावरण तैयार किया जाए जिसमें जो अनुसूचित बच्चे बच्चे को जो है अलगाव या अपने से अलग ना समझे। तो ये हम दो सुझाव दे सकते हैं। फिर आपका जो है प्रश्न दूसरा, अल्पसंख्यक बच्चों के शिक्षा से अपवर्जन के क्या कारण हो सकते हैं? अल्पसंख्यक बच्चों के शिक्षा से अपवर्जन अपवर्जन मतलब अलगाव, यह जो है असाइनमेंट में भी यह क्वेश्चन आया था और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो उत्तर है, अल्पसंख्यक बच्चों के शिक्षा से अपवर्जन के निम्नलिखित कारण हो सकते हैं। पहला कारण, यह तो पाठ्य पुस्तकों और कक्षा पाठ्यचर्या संचालन में प्रयुक्त भाषा इस अल्पसंख्यक वर्ग की मातृभाषा से भिन्न हो, हो सकती है। यह यह जो है एकदम मतलब उदाहरण है कि जो है अल्पसंख्यक के बच्चों से जो पाठ्य पुस्तक की भाषा है वो अलग होती है, इस कारण से भी वो अपने आप को अलगाव महसूस करते हैं, अपवर्जन महसूस करते हैं। फिर अब दूसरा कारण है पाठ्य पुस्तकों और कक्षा भाषण में दी गई अनुभूतियों से बच्चे अनभिज्ञ हो सकते हैं। तो दूसरा कारण पाठ्य पुस्तक हो गया, और जो कक्षा में टीचर द्वारा जो लेक्चर दिया जाता है वो बच्चे के ज्ञान से अलग होते हैं, तो इस कारण से जो है अपने आप को अलगाव महसूस करते हैं अल्पसंख्यक बच्चे। फिर आज का जो है तीसरा सवाल, समावेशी शिक्षा तथा विकेंद्रीकरण का क्या संबंध है? यह जो विकेंद्रीकरण संबंधित है, यह जो आपके पिछले यूनिट में भी आया था, जैसे आठवां यूनिट में पाँच सौ एक के, तो उसमें भी यह कवर किया गया है। लेकिन यहाँ पर देखिए, समावेशी शिक्षा तथा विकेंद्रीकरण का क्या संबंध है? समावेशी शिक्षा और विकेंद्रीकरण में संबंध आपको बताना है। तो उत्तर है, समावेशी शिक्षा को कार्यान्वित करने से विकेंद्रीकरण को प्रोत्साहन मिलता है। जैसे स्पष्ट है, विकेंद्रीकरण से विकेंद्रीकरण से राष्ट्रीय और शासन को केंद्रीय प्रबंधन तथा प्रशासन संबंधी लागत को कम करने में सहायता मिलती है। साथ ही साथ इसके इससे स्थानीय स्थानिक निर्णय प्रक्रिया को प्रोत्साहन मिलता है, जो स्थानीय लोगों की आवश्यकताओं को पूरा करने में अधिक सहायक तथा जिससे स्थानीय व्यक्तियों या समूह को निर्णय प्रक्रिया में भाग लेने का अवसर भी मिलता है। सारांश में यह एक उपभोक्ता संचालित या शिक्षा नीति है, ना कि केंद्रीकृत निर्णय का नौकरशाही रूप। माने कहना चाहिए स्थानीय लोग को जो साथ में लेकर काम करते हैं, इससे यह जो है समावेशी और इसमें जो संबंध है इसके बारे में इसमें बताया गया है। फिर आपका जो है चौथा सवाल, आश्रम विद्यालयों के लिए गुणवत्ता संशोधन कार्यक्रम क्या है? महाराष्ट्र सरकार के जनजाति विकास विभाग के अनुरोध पर आश्रम स्कूलों में विज्ञान और गणित शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार लाने के उद्देश्य से एक कार्यक्रम का सूत्रपात किया गया। आश्रम विद्यालय, जहां यह परियोजना आरंभ की गई, प्राचीन भारतीय गुरुकुल पद्धति पर आधारित विद्यालय है, जिनका उद्देश्य विद्यार्थियों की उपेक्षित जनजातीय वर्ग को शिक्षित करना था। इस कार्यक्रम का संचालन उन्नीस सौ तिरानवे उन्नीस सौ संतानवे के मध्य होमो होमी भाभा विज्ञान शिक्षा केंद्र ने तीन जिलों में किया, जो सह्याद्री पर्वत श्रृंखला महाराष्ट्र पश्चिमी भाग में स्थित है। इस कार्यक्रम का फोकस तीन चीज़ों पर था। पहला है क्षमता विकास, दूसरा है अध्यापक प्रशिक्षण और तीसरा है बालकों के मध्य अनुनयन क्रिया। तो इस प्रकार से जो है आश्रम विद्यालय के लिए गुणवत्ता संशोधन कार्यक्रम किया गया और यहाँ पर इसके बारे में बताया गया है। फिर आज का पांचवा सवाल है, और आज के वीडियो के अंतिम सवाल है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को समाज की मुख्य धारा से जोड़ने हेतु सुझाव दीजिए। तो पहला है उत्तर है आपका, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को समाज की मुख्य धारा से जोड़ने हेतु निम्न उपाय किया जा सकते हैं। पहला है व्यक्तिगत हम ध्यान देकर, बच्चों का व्यक्तिगत ध्यान देकर। फिर दूसरा है समायोजन का विकास करके। फिर तीसरा है विशेष स्कूलों या कक्षा कक्षाओं की व्यवस्था करके। और चौथा है विशिष्ट पाठ्यक्रम और शिक्षण विधियाँ। और पांचवा है पाठ्यांतर क्रियाओं की व्यवस्था करना। इसी प्रकार के क्वेश्चन जो है अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।